अलवर के सूचना के इंद्र में अंतराष्ट्री योग दिवस के मौके पर आज शिविर का उद्गाटन किया गया समीति के मंतरी सुशिल जलाने ने बताए कि शिवरों काफी संक्या में आज जोग दिवस पर लोग पहुचे और लोग बड़े गंबीर लोग हमारे सामने आ रहे हैं और यह आप जो देख रहे हैं बच्छे इनमें से एकाप पैस है जो पिछले कैम के दोरान हमने सेलक्ट हिये थे और वाज अच्छे राष्ट्री इस्तर के योग बन गए है और आज अब इनकी जो हमने टीम तेयार किय यह योग कराई में यह शिविर 21 मैं से 21 जून तक सूचना के इंदर में लगाया गया पुराने सूचना के इंदर में शुरू हुए इस कारकर्म का उज़गाटन नगर परिशन संभापती अशोक खन्ना द्वारा किया गया इस योग शिविर में काफी संख्या में लोगों करते रहते हैं और अब तो यहां इनको एक मैने के लिए स्पेशल योग की मिली है सेंट्रल गवर्मेंट से यह हमारे अलवर का सुभाग्य है कि वहां पर हमारा नाम रोशन होता है और यहां प्यारे प्यारे बच्चे जिन्होंने अभी योग का हमें दिखाया है यह में मैं आलश से नहीं रहता है इस तरह से मैं अलवर वासियों से अनुरोध करूंगा कि वह इस शिवर में भाग लें और अपने आपको स्वस्त्र यह मिनिस्ट्री ऑफ आयूस मंतराले की ओर से जो भारत सरकार अंतरास्त्री योग दिवास 21 मही से 21 जून तक यहां प्रस् दिल्ली से हूं और वहां पे और आरजी देशाई से नेशनल इंस्टिचूट ऑफ योगा डौलत राम नेचर के और हॉस्पिटल और केंद्री योग प्राकर्चिप चिकिट्चा अनुसंधान परिजग इस से मैं जुड़ा हूँ और यह पिछले तीन वर्सों से योग में मैं यहाँ पर नियूप करता हूं और यह योग करार है अंतरास्त्री योग दिवस प्रारम हूआ है जो की पुरे वर्ड में मनाया जाता है अलवर में गान्य स्वाज़दन समीथी एक ऐसी संस्ता है जो अलवर में योग कर जिसने प्रारम किया था है तरी पीच चालीश व जो योग कराती हैं, लेकिन जो इस्पेसिलाइशन गांदी स्वासंजद सम्झती में है, जो यहां सिखाने वाले हैं, जो कराने वाले हैं, वो सारे वेल क्वाइल योगा अचारिया हैं, तो मैं सभी अलवरवासियों से निविदन करूँगा, कि वो इस अफसर का लाव उठा हैं, और कम से कम एक महिना यहां 21 मज़ से 21 जुन तक आ करके, अगर वो एक महिना योग कर देते हैं, तो मैं समझता हूँ कि वो अपने आप में सक्षम हो जाएंगे और घर बेठे भी योग कर सकते हैं.